गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, सुप्रभात, जयतु संस्कृतम। REET डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज का ग्यारहवा टेस्ट आज हम लोग प्रारंभ करने जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं टेस्ट ग्यारह का प्रश्न नंबर वन। टेस्ट ग्यारह का प्रश्न नंबर वन है, अशुद्ध पदम किम? निम्नांकित में से अशुद्ध पद कौन सा है? ऑप्शन अ है प्रच्छ प्लस तव्यत प्रष्टव्यः। प्रच्छ धातु के साथ तव्यत प्रत्यय मिलाने पर प्रष्टव्य बनता है, ये बिल्कुल शुद्ध पद है। प्रच्छ प्लस अनियर प्रच्छनीय बनता है, यह भी बिल्कुल शुद्ध है। प्रच्छ प्लस तुमुन प्रष्टुम अर्थात पूछने के लिए, यह भी बिल्कुल शुद्ध पद है। प्रच्छ प्लस त पृष्ठः, यह अशुद्ध पद है। देखिए सभी में प्रच्छ धातु है, सभी में प्र की मात्रा प्र ही रह रही है हर बार। देखिए प्रच्छ से तव्यत मिलाने पर प्रष्टव्य बना, प्रच्छ में अनियर मिलाने पर प्रच्छनीय बना, प्रच्छ धातु में तुमुन प्रत्यय मिलाने पर प्रष्टुम बना, लेकिन प्रच्छ धातु में त प्रत्यय मिलाने पर पृष्ठः नहीं बनेगा। अब देखिए जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनकी एक ही डिमांड आ रही है कि मैम प्रत्यय समझ में नहीं आ रहे हैं। तो प्रत्यय अपने आप में इतना बड़ा टॉपिक है, कम से कम ये 20 से 22 घंटों में ख़त्म होने वाला टॉपिक है और उसको यूट्यूब पर हम लोग नहीं समझा पाते हैं क्योंकि वहाँ पर स्टूडेंट्स को हमें याद करवाना होता है और इसके कम से कम बहुत सारे तीस से चालीस नियम हैं जो कि यूट्यूब पर बताना संभव नहीं है। इसीलिए मैं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन लेकर आ रही हूँ जो कि आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा और जो नियम मैं यहाँ बता रही हूँ उन नियमों को आप अपनी कॉपी में लिख दें क्योंकि वो नियम एक साथ यूट्यूब पर हम नहीं समझा पा रहे हैं, इसीलिए प्रश्नों के माध्यम से एक एक करके वो नियम आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है और कम से कम 90 से 95 परसेंट स्टूडेंट्स का यह प्रश्न गलत हो जाता है क्योंकि वह इस नियम को नहीं जानते हैं। देखिए बहुत ही साधारण सा, बहुत ही सिंपल सा नियम है कि दो धातुएं हैं आपकी, बहुत अच्छे से सुनिएगा। दो धातुएं हैं, एक धातु का नाम है ग्रह और एक धातु का नाम है प्रच्छ। दो धातुएं हैं और दोनों धातुएं में देखिए ग्रह और प्रच्छ, इन दोनों धातुओं में ये चुभने वाली मात्रा है अर्थात र वाली मात्रा है, ग्रह प्रच्छ। अब देखिए ये दोनों धातुएं जब भी किसी क एवं त इस शब्द से प्रारंभ होने वाले प्रत्यय के साथ जुड़ती हैं। फिर से सुनिएगा, ग्रह एवं प्रच्छ दोनों चुभने वाली मात्रा अर्थात र वाली मात्रा से संबंधित धातुएं हैं। यह धातुएं जब किसी क एवं त दोनों जब साथ में हैं, ऐसे किसी प्रत्यय के साथ जुड़ती हैं, तो देखते हैं ऐसे कितने प्रत्यय हैं। एक प्रत्यय तो है आपका त, एक प्रत्यय है आपका क्तवतु और एक प्रत्यय है आपका क्त्वा। तो देखिए जहाँ पर क और त एक साथ मिल रहे हैं वे तीन प्रत्यय हैं। एक तो है क्त्वा, एक है क्त और एक है क्तवतु। जब ग्रह और प्रच्छ धातुएं क त वाले प्रत्यय के साथ जुड़ती हैं तो इनके ग्र और प्र की चुभने वाली मात्रा विनम्र हो जाती है, अर्थात गोल हो जाती है। तो ग्रह का बना बनता है गृहीतः। ध्यान से सुनिएगा, ग्रह धातु में क्त्वा प्रत्यय मिलाने पर बनेगा गृहीत्वा, ग्रह धातु में क्त प्रत्यय मिलाने पर बनेगा गृहीतः। इसी प्रकार ग्रह धातु में क्तवतु प्रत्यय मिलाने पर बनेगा गृहीतवान। इसी प्रकार पृच्छ धातु की बात करते हैं। पृच्छ धातु क्त्वा प्रत्यय के साथ मिलाने पर पृष्ठवा, पृच्छ धातु क्त प्रत्यय के साथ मिलाने पर पृष्ठः, अर्थात ये जो मात्रा है ये ऐसी गोल हो जाएगी, अर्थात र की मात्रा री बन जाएगी। तो यहाँ पर पृष्ठः नहीं, यहाँ पर पृष्ठः बनेगा। अतः प्रश्न नंबर एक का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दो, अशुद्ध पदम किम। वो जो नियम मैंने बताया उसी को फिर रिपीट करने के लिए मैंने कंटिन्यूअसली सेकंड प्रश्न भी वैसा ही दे दिया है जो कि उस नियम पर आधारित था। देखिए, ग्रह प्लस तव्यत, ग्रहीतव्यः, ये ग्रहीतव्य ही रहेगा क्योंकि यहाँ क त वाला प्रत्यय नहीं है। जैसे कि त, तवतु एवं क्त्वा, ये तीन प्रत्यय जब आते हैं तो ग्रह एवं प्रच्छ इन दोनों धातुओं की ये जो मात्रा है र वाली, ये री बन जाएगी। ये आपका नियम था। अब देखिए, ग्रह धातु के साथ तव्यत प्रत्यय होगा तो ग्रहीतव्य ही बनेगा। ग्रह धातु के साथ अनियर प्रत्यय जुड़ेगा तो ग्रहणीय ही बनेगा। ग्रह धातु के साथ त प्रत्यय जुड़ेगा। देखिए मैंने नियम यही बताया था कि ग्रह और प्रच्छ के साथ क त, जहाँ पर क और त एक साथ आ जाएं उन प्रत्ययों में ग्र अर्थात ये र की मात्रा री बन जाएगी। तो देखिए ग्रहितः नहीं बनेगा, इसका सही रूप हो जाएगा गृहीतः। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही उत्तर है ऑप्शन स।
और बहुत ही अच्छी मात याद करने वाली एक बात और भी है कि ग्रह धातु जब भी जुड़ेगी तो उसमें जो ई की मात्रा होगी वो सदैव बड़ी होगी। केवल एकमात्र ग्रह धातु ही ऐसी है जिसमें सेठ की मात्रा बड़ी होगी, अर्थात गृहीतः ग्रह है ना, गृहीतः, गृहीतव्य, गृहीतुम, ये ही की मात्रा केवल ग्रह के साथ ही बड़ी होगी। अदरवाइज तो आपने देखा होगा पठितुम, पठितव्यः, सभी जगह ई की मात्रा छोटी होगी। लेकिन ग्रहो अलिटी दीर्घ, इस सूत्र का यह मानना है कि ग्रह धातु जब भी होगी तो उसकी ई की मात्रा दीर्घ हो जाएगी। यह केवल ग्रह धातु के साथ ही होगा, अन्य सभी धातुओं के साथ बिल्कुल नहीं होगा। तो दो नियम आपने याद किए हैं। एक नियम फिर से सुना देती हूँ कि ग्रह और प्रच्छ, यहाँ पर जो र वाली मात्राएं हैं वो जब किसी क त वाले प्रत्यय के साथ जुड़ती हैं तो उनका र री में परिवर्तित हो जाता है। या फिर ऐसे याद रख लें कि ये जो चुभने वाली मात्रा थी ये बिल्कुल विनम्र हो जाती है, अर्थात मुड़ जाती है। इसी कारण आपका गृहीतः, पृष्ठः इस प्रकार के रूप बनते हैं। दूसरा नियम ये बताया मैंने कि पठितुम पठितव्यः, हसीतुम हसीतव्यः, यहाँ जो ई की मात्रा है सभी धातुओं के साथ छोटी रहती है, लेकिन केवल ग्रह धातु ही ऐसी धातु है जो कि ग्रहो अलीटी दीर्घ सूत्रानुसार ग्रह धातु के ई की मात्रा सदैव बड़ी रहेगी, चाहे वो ग्रहीतव्य हो या ग्रहीतुम हो या ग्रहीतः हो। दोनों नियम बहुत अच्छे से अपनी कॉपीज़ में लिख दीजिएगा, क्योंकि मेरा ये मानना है कि प्रत्यय संबंधी जितने नियम मैं यहाँ बता रही हूँ वो आपकी इतनी समझ विकसित कर देंगे कि परीक्षा में आप उस प्रश्न को सरलता से कर पाएंगे। चलिए देखते हैं next question, question number third. विसर्गः पदे धातुरस्ति, विसर्ग इस पद में कौन सी धातु है? देखिए, यदि हमसे ये पूछा जाता कि विसर्ग में कौन सा प्रत्यय है तो हम पूरे शब्द को बहुत ही शांति से बोलेंगे विसर्गः। देखिए मेरा साउंड आ रहा है यहाँ पर अह, और जहाँ पर भी अह साउंड आएगा वहाँ आपका प्रत्यय हो जाएगा घ प्रत्यय। अह साउंड आने पर घ प्रत्यय हो जाएगा। अब देखिए विसर्ग पद कैसे बना है। वि उपसर्ग, धातु का नाम है सृज और प्रत्यय का नाम है घ। वि उपसर्ग सृज धातु एवं घ प्रत्यय से विसर्ग शब्द बना है। अब देखिए सृज और सर्ग कैसे बना होगा, तो आपको एक सूत्र कई बार बता चुकी हूँ मैं। एक सूत्र का नाम है चौहकू। चौहकू सूत्र ये कहता है कि च वर्ग के स्थान पर, ध्यान दीजिएगा, सूत्र का नाम है आपका चौहकू। ये सूत्र हमसे कहता है कि च वर्ग के स्थान पर क वर्ग आदेश कीजिए। इसी कारण यहाँ पर च छ ज च वर्ग का तीसरा अक्षर है तो इसको काट कर हमने क वर्ग का तीसरा अर्थात ग लगा दिया, तो आपका बन गया सृज की जगह सृग। अब देखिए जितनी भी धातुएं हैं जिनमें दो अक्षर हैं, ध्यान दीजिए, जैसे कि सृज, यहाँ दो अक्षर हैं, जिस भी धातु में दो अक्षर हैं और पहले वर्ण पर री की मात्रा लगी है तो वो री की मात्रा वहाँ से हटके दूसरे वाले अक्षर के ऊपर लग जाएगी, तो सृज का बन जाएगा सर्ग, और सर्ग का ग हलंत है, वो गय प्रत्यय के साथ मिलाकर विसर्ग बना देगा। तो बहुत ही अच्छी बात है यहाँ पर कि वि उपसर्ग, सृज धातु एवं घय प्रत्यय से विसर्ग शब्द बनता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही उत्तर हो जाएगा सृज धातु, ऑप्शन स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चार, हितः एवं हितवान, हितः एवं हितवान दोनों पदों में कौन सी धातु है? हितः एवं हितवान पदों में कौन सी धातु है? देखिए धा धातु है, एक इंपॉर्टेंट धातु है धा, जिसका तात्पर्य है धारण करना। धा अर्थात धारण करना। धा प्लस त, धा धातु के साथ त प्रत्यय मिलाने पर तो बनता है हितः, और धा धातु के साथ तवतु प्रत्यय मिलाने पर बनता है हितवान। तो हितः और हितवान की धातु हो जाएगी धा। देखिए ये डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज है और मैं चाहती हूँ कि तीस में से तीस अंक ही हमें प्राप्त हों, तो मैं चाहती हूँ कि बहुत अजीब से जो शब्द हैं जो कि सामान्यतया परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं और यदि वो हमने एक बार भी नहीं पढ़े हैं तो पॉसिबल ही नहीं है कि हम उस प्रश्न को कर पाएंगे। इसीलिए मैं इस क्वेश्चन पेपर में कुछ अजीब सी धातुएं भी लेकर आई हूँ जो कि दिखती नहीं हैं किंतु उस प्रकार से चलेंगी। अब देखिए धातु का नाम तो है धा, लेकिन चल रहा है हितः, तो बिना पढ़े तो कभी भी आप इसको अनुमान के आधार पर नहीं कर पाएंगे, आप कोई भी तुक्का यहाँ नहीं लगा पाएंगे। किंतु एक बार भी आपने पढ़ा है कि धा प्लस अक्त हितः बनता है तो वो परीक्षा में ज़रूर से क्लिक हो जाएगा। इसी कारण कुछ अजीब सी और कठिन धातुएं मैं यहाँ लेकर आई हूँ, लेकिन आपको बिल्कुल भी टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है कि ये धातु तो हमने पहले कभी पढ़ी ही नहीं, जो नहीं पढ़ी है उन्हीं धातुओं को एंड टाइम पे और सॉल्व करना है ताकि एग्जाम में आ जाए तो एटलीस्ट आप कर तो पाएंगे, है ना। तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बहुत महत्वपूर्ण धातुएं हैं, बहुत अजीब सी धातुएं जो कि बिल्कुल वैसी दिखती नहीं है लेकिन चलती हैं, उन धातुओं का संग्रह मैं यहाँ लेकर आई हूँ। तो आप बहुत ही पेशेंस के साथ पेपर को सॉल्व करें और इस पेपर को आप लिखकर याद कर लें, बहुत ही परीक्षा उपयोगी है ये।
चलिए क्वेश्चन नंबर चार में धा प्लस क्त हितः, धा प्लस क्तवतु हितवान बनेगा, तो धा धातु से हितः और हितवान बनते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार का सही उत्तर था ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच, अधोलिखितेषु कस्य पदस्य संयोग संज्ञा भवति? निम्नांकित में से किस पद की संयोग संज्ञा होती है? अब देखिए संयोग संज्ञा किसे कहते हैं? संयोग संज्ञा का तात्पर्य है व्यंजन के पश्चात व्यंजन ही आ जाए, दो व्यंजनों के बीच में स्वर नहीं हो, उसी को कहते हैं संयोग। इसका सूत्र है हलो अंतरा संयोगः। हल अर्थात व्यंजन, अंतरा अर्थात बीच में कोई स्वर ना आए, व्यंजन के पश्चात व्यंजन ही आए, उसी को संयोग संज्ञा कहते हैं। तो देखिए यहाँ चार ऑप्शन दे रखे हैं हमें। तो देखिए वर्ण विच्छेद करके हमें देखना होगा कि कहाँ पर संयोग संज्ञा हुई है। तो देखिए वर्ण विच्छेद करने के लिए हमें चारों ऑप्शन को तोड़ना पड़ेगा और इतना ये टाइम हमारे पास एग्जाम में नहीं होता, क्योंकि वहाँ टाइम की भी लिमिटेशन रहती है और बहुत सारा प्रेशर भी होता है कि पूरा पेपर अभी बाकी है। तो कम समय में आप संयोग संज्ञा कैसे छांटें, तो देखिए एक बार तो मैं डिटेल करके बताती हूँ, फिर आपको कम समय में कैसे छांटे वो दोनों बता देती हूँ, ताकि जो तरीका आपको पसंद आए वो आप एग्जाम में अप्लाई करें। देखिए सबसे पहला ऑप्शन है अपना हरीशः। हरीशः का वर्ण विच्छेद करके देखते हैं। देखिए वर्ण विच्छेद के लिए हमें करना है एक एक वर्ण का टुकड़ा। तो ह हलंत, ह कैसे बनाए, ह हलंत प्लस अ प्लस र हलंत प्लस ई, ई की मात्रा बड़ी, प्लस श हलंत प्लस अ प्लस विसर्ग, ऐसे बनता है आपका हरीशः। अब देखिए एक एक का यदि हम इतना बड़ा वर्ण विच्छेद करेंगे तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा। अब देखिए ये हमसे कह रहे थे कि संयोग संज्ञा तो उसे कहते हैं जहाँ पर दो व्यंजन एक साथ आ जाएं। तो देखिए एक व्यंजन एक स्वर, ये एक स्वर एक व्यंजन, फिर ये एक व्यंजन एक स्वर, फिर ये एक व्यंजन और एक स्वर। हर बार एक व्यंजन के साथ एक स्वर या एक स्वर के साथ एक व्यंजन आ रहा है, कहीं पर भी दो व्यंजन कंटिन्यूअसली नहीं आए हैं, तो इसकी संयोग संज्ञा नहीं हुई। किंतु हमारे पास एग्जाम में इतना टाइम नहीं होगा कि हम चारों पदों को इस प्रकार से करके जज करें। तो बहुत ही सरल तरीका मैं आपको बता रही हूँ कि चारों उदाहरणों में जिस भी उदाहरण में आधा अक्षर हो या रेफ हो, पुनः सुनेंगे, चारों उदाहरणों में किसी भी उदाहरण में यदि कोई अक्षर आधा है या फिर रेफ है तो आपको याद करना है कि उसी में संयोग संज्ञा हुई होगी। देखिए यहाँ पर एक पद दे रखा है अम्बुदह, जिसमें कि एक वर्ण आधा दे रखा है। तो देखिए अम्बुदह का वर्ण विच्छेद करते हैं। देखिए ये लिख दिया मैंने अ, अ अपने आप में स्वर है, इसके टुकड़े नहीं होंगे। अब देखिए म आधा है तो म हलंत लिख दिया। फिर बू, बू कैसे बनेगा, ब हलंत प्लस उ, फिर बनेगा आपका दह, तो द हलंत प्लस अ प्लस विसर्ग, ये बन गया आपका अम्बुदह। अम्बुदह में देखिए एक स्वर है एक व्यंजन है, कोई बात नहीं। म और ब को देखिए, दो व्यंजन कंटिन्यूअसली आ रहे हैं, दोनों व्यंजन कंटिन्यूअसली आ रहे हैं, यानी कि इसमें संयोग संज्ञा हुई है। तो देखिए चारों ऑप्शन को सॉल्व करने पर बहुत टाइम वेस्ट होगा, इसीलिए आप इतना सा याद कर लीजिए कि जहाँ पर आधा अक्षर है या जहाँ पर रेफ है, रेफ भी तो आधा र ही है, तो जहाँ पर रेफ है या जहाँ पर कोई अक्षर आधा है, निसंदेह वही संयोग संज्ञा हुई होगी। इस प्रकार की ट्रिक से आपका समय भी बच जाएगा और उत्तर सौ प्रतिशत सही निकलेगा। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का सही उत्तर था ऑप्शन ब अम्बुदह। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर छः, धात्रंशः पदस्य संधि विच्छेद स्यात्। धात्रंश पद का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन अ है धातरी प्लस अंशः, ऑप्शन ब है धात प्लस अंशः, ऑप्शन स है धात्री प्लस अंशः, ऑप्शन द है धात प्लस त्रंशः। देखिए ऑप्शन स को देखिए, धात्री प्लस अंशः, इसको सॉल्व करके बता देते हैं। ऑप्शन है आपके पास धात्री प्लस अंशः। अब देखिए यहाँ पर धात्री में री है और री के पश्चात यहाँ पर अ आ चुका है। री अर्थात स्वर, स्वर के पश्चात कोई असमान स्वर आए तो उस स्वर को यण संधि से यण संधि आदेश होती है। देखिए यण संधि में ई को य, उ को व और री को र आदेश होता है। री को र आदेश करते हैं, यहाँ पर जो आदेश होता है वो हलंत होता है। तो देखिए पीछे तो आपका पद है अंशः, पीछे तो आपका पद है अंशः और आगे आपका पद बच गया धात, धात का त हलंत है, धात प्लस र प्लस अंशः।
अब देखिए, त और र मिलकर त्र बनते हैं और ये देखो ये भी हलंत है और ये भी हलंत है, तो त्र आपका हलंत रहेगा। इस हलंत त्र में अंश का अ मिलाने पर ये बन जाएगा धात्रंश, पीछे श दे रखा है तो धात्रंश। इस प्रकार धात्री प्लस अंश बराबर धात्रंश बनेगा। तो क्वेश्चन नंबर छः का बिल्कुल सही उत्तर था ऑप्शन स धात्री प्लस अंश। और यदि पूछा जाता धात्रंश में कौन सी संधि है तो संधि का नाम हो जाता यण संधि। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात, राम किससे डरता है? हिंदी अनुवाद करना है, यहाँ हिंदी अनुवाद दे रखा है, यहाँ पर संस्कृत अनुवाद करना है। प्रश्न दे रखा है राम किससे डरता है। देखिए अनुवाद करते समय पूरे हिंदी के वाक्य में कोई ना क्लू, कोई ना कोई क्लू ऐसा होगा जो कि आपको ये बताएगा कि इसमें तो ये विभक्ति लगेगी। तो देखिए राम किससे डरता है, अब यहाँ पर आपने सुना होगा एक सूत्र है भित्रार्थानाम भय हेतु। यह सूत्र हमसे कहता है कि कहीं भी भय एवं रक्षा की बात हो तो जो भय एवं रक्षा का हेतु है जिससे हम डरते हैं उस डर के विषय में पंचमी विभक्ति प्रयुक्त होगी, अर्थात बिभ्यति या त्रायते। ध्यान दीजिएगा, बिभ्यति या त्रायते, इस प्रकार की धातुओं का प्रयोग होने पर पंचमी विभक्ति प्रयुक्त होती है। तो राम किससे डरता है, तो आपको याद रखना है कि किससे डरता है, यहाँ पर भय का जो विषय है वो अपने लिए अभी प्रश्नवाचक है। तो किससे डरता है यानी भय का हेतु कौन है, उस भय के हेतु में पंचमी विभक्ति लगेगी। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा कस्मात्, रामः कस्मात् बिभ्यति। इसको बिभेति भी आप लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। राम किससे डरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठ, यज प्लस तव्यत, यज धातु के साथ तव्यत प्रत्यय मिलाने पर क्या बनेगा? अब देखिए यज धातु का तात्पर्य है यज्ञ करना। फिर से सुनेंगे, यज धातु का तात्पर्य है यज्ञ करना और यज धातु के साथ तव्यत प्रत्यय मिलाने पर क्या बनेगा? जैसे सामान्यतया पठ से पठितव्यः तो यज से यजितव्यः नहीं बनेगा। ध्यान दीजिएगा, दो धातुएं हैं आपके पास, एक धातु है यज और एक धातु है आपके पास सृज। सृज अर्थात कोई विषय विषय या वस्तु बनाना और यज अर्थात यजना या पूजा करना या आराधना करना। सृज और यज धातु में जो ज हैं उनके स्थान पर षटकोण का श आदेश होता है, तभी आपका सृज से सृष्टि, सृष्टव्यः, सृष्टः इस प्रकार के पद बनते हैं। फिर से सुनेंगे नियम को। सृज और यज धातु दो धातुएं ऐसी हैं कि इनके ज को षटकोण का श आदेश होता है। तो सृज और यज के ज को षटकोण का श लगने पर आपने देखा होगा सृज से सृष्टः, सृष्टव्यः, सृष्टि इस प्रकार के पद बनते हैं। अब देखिए यज वाली धातु को पूरा सॉल्व करके देखते हैं। यज प्लस तव्यत, ध्यान दीजिएगा अपने पास पद है यज प्लस तव्यत। तव्यत प्रत्यय में अपने पास पुल्लिंग का तव्यः शेष रहता है। नियमानुसार यज के ज को षटकोण का श लग जाता है, तो ये बन गया आपका यश और पीछे से रह गया तव्यः पुल्लिंग में। देखिए देखिए षटकोण का श जब भी आएगा, बहुत अच्छा नियम है, जब भी धातु से, धातु का प्लस के निशान से पहले धातु का अंतिम वर्ण यदि षटकोण का श होगा तो आपका पीछे आने वाला त ध बन जाए, पीछे आने वाला त आपका ट बन जाएगा, तो तव्यः बन गया आपका टव्यः। ध्यान दीजिएगा, जब भी कोई वर्ण षटकोण का श बनेगा तो पीछे आने वाला त ट बन जाएगा, तो यज प्लस तव्यत यष्टव्यः बनेगा। देखिए ये रहा आपका यश और ये रहा आपका टव्यः, दोनों मिलके बनेंगे यष्टव्यः। तो प्रश्न नंबर आठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब यष्टव्यः। षटकोण के श के पश्चात जो त होगा वो त ट बन जाएगा, इस कारण यष्टव्यः रूप बना। नेक्स्ट आपका प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, सोढ़ुम। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन है इस टेस्ट सीरीज में। सोढ़ुम, यहाँ प्रकृति और प्रत्यय कौन से हैं? देखिए सोढ़ुम में उम साउंड आ रहा है, तो आपको ये तो ज्ञात हो गया होगा कि उम वाला उम तुम इस प्रकार का एक प्रत्यय रहता है आपका तुमुन प्रत्यय। अब देखिए यदि सह धातु के साथ त प्रत्यय मिलाया तो आपका बनता है सोढ़। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आपका पद बन जाएगा सोढ़।
किंतु सह धातु के साथ यदि आपने तुमुन प्रत्यय मिलाया तो ये बन जाएगा सोढ़ुम। तो क्वेश्चन नंबर नौ का सही उत्तर है, सॉरी क्वेश्चन नंबर नौ का सही उत्तर है ऑप्शन स, सह प्लस तुमुन अर्थात सोढ़ुम। यदि आपसे पूछा जाता सोढ़ुम में कौन सी धातु है तो धातु का नाम हो जाता सह, सह अर्थात सहन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दस, सत प्लस मति ही, सत के साथ मति जोड़ने पर संधि पद क्या बनेगा? देखिए कहीं पर भी यदि विग्रह दे रखा है, कहीं पर भी यदि आपका विग्रह दे रखा है तो उस विग्रह में केवल हमें प्लस के निशान के पहले पर क्या, पहले क्या है और प्लस के निशान के जस्ट बाद क्या है, इन दोनों पदों को ही गौर से देखना होता है। तो देखिए सत प्लस मति, अब यहाँ पर जो मति है ये आपका मुझे अनुनासिक दिख रहा है और अनुनासिक अर्थात पांच में से कोई एक, अंग, ईय, ण, न एवं म, इन पांच में से कोई एक यहाँ पर हो यदि, और प्लस के निशान से पहले कोई वर्गीय व्यंजन अर्थात त है आपका, देखो त थ द ध क ख ग घ प फ ब भ च छ ज झ, इन बीस में से कोई हो, आगे बीस में से कोई हो और पीछे पांचवें में से कोई हो तो इस बीसवें को भी अपना पांचवा लग जाएगा, अर्थात त का भी पांचवा लग जाएगा। तो देखिए त का पांचवा है त थ द ध न, तो सत के स्थान पर हो जाएगा सन और मति के स्थान पर तो मति ही रहेगा, तो ये आपका बन गया सन्मति। फिर से सुनेंगे नियम को, यदि विग्रह दे रखा है तो प्लस के निशान से पहले बीस में से कोई वर्ण होगा और प्लस के निशान के बाद पाँच में से कोई वर्ण होगा, तो बीस प्लस पाँच आने पर बीसवें को भी अपना पांचवा वर्ण आदेश हो जाएगा। पर याद रखिएगा ये जो पांचवा आदेश हुआ है ये पांचवा हलंत और पीछे वाला पांचवा पूरा होगा। देखिए विग्रह में तो बीस प्लस पाँच देखना है, किंतु यदि सन्मति समस्त पद आ जाता और पूछते इसमें कौन सी संधि है, तो संधि में देखिए पांचवा हलंत और पांचवा पूरा बिल्कुल सेंटर में नजर आएगा। तो देखिए पांचवा हलंत यानी न आधा ही दिख रहा है, पांचवा पूरा यानी कि म पूरा ही दिख रहा है। समस्त पद में तो पांचवा हलंत और पांचवा पूरा दिखेगा और विग्रह होगा तो बीस प्लस पाँच दिखेगा। अब देखिए हर बार हम लोग बात कर रहे हैं पाँच की और पांचवें वर्ण को कहते हैं अनुनासिक, तो इस संधि का नाम हो जाएगा अनुनासिक संधि।
सत प्लस मति बनेगा सन्मति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते। ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते, यहाँ अपादान किस पद में है या अपादान पद कौन सा है? देखिए यहाँ पर लिखा है ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते, अर्थात ब्रह्मा से प्रजा उत्पन्न होती है। तो देखिए याद रखने वाली बात है कि प्रजा की उत्पत्ति का मूल कारण कौन है? ब्रह्मा। तो आपने एक सूत्र सुना होगा, जनीकर्तुः, जनीकर्तुः प्रकृति ही। इस सूत्रानुसार आपको याद रखना है कि उत्पत्ति के मूल कारण में पंचमी विभक्ति होगी और जहाँ पंचमी विभक्ति होगी उसी को अपादान कहा जाता है। तो ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते, यहाँ प्रजा की उत्पत्ति का मूल कारण ब्रह्मा है, अतः ब्रह्मा में पंचमी विभक्ति हुई है, इसी कारण इसको अपादान कहा जाएगा। तो यहाँ अपादान संज्ञक पद है ऑप्शन अ ब्रह्मणः। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर बारह, अधोलिखितेषु कर्मवाच्यस्य कर्ता कः? निम्नांकित में से कर्मवाच्य का कर्ता कौन है? कर्मवाच्य का कर्ता कौन है? देखिए दो प्रकार के वाच्य की हम अभी एक बार बात करते हैं। कुल वाच्य तो तीन हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य एवं भाववाच्य। हम दो वाच्यों की यहाँ बात करते हैं, एक आपका है कर्तृवाच्य और एक है आपका कर्मवाच्य। देखिए कर्तृवाच्य का कर्ता, जब कथन कर्ता से प्रारंभ हो और कर्ता में प्रथमा विभक्ति हो तो कर्तृवाच्य होता है। तो कर्तृवाच्य के कर्ता में तो प्रथमा विभक्ति होती है और प्रथमा को ही हम लोग कर्मवाच्य बनाते समय तृतीया विभक्ति कर देते हैं। तो अब आपसे प्रश्न क्या पूछा गया है कि अधोलिखितेषु कर्मवाच्यस्य कर्ता कः, कर्मवाच्य का कर्ता कौन है? कर्मवाच्य अर्थात तृतीया विभक्ति कहाँ पर आई है, ये पूछा गया है हमसे। कर्म में तृतीया विभक्ति होती है और यहाँ तृतीया विभक्ति कहाँ है, इतना ही पता लगाना है। देखिए ऑप्शन है सह, सह तो प्रथमा विभक्ति एक वचन है, रमा प्रथमा विभक्ति एक वचन, पितृन शब्द का पिता प्रथमा विभक्ति एक वचन, किंतु रामे है दो मात्राएँ विसर्ग अर्थात तृतीया विभक्ति का बहुवचन। वचन कोई भी हो उससे फर्क नहीं पड़ता, हमें तो तृतीया विभक्ति ढूंढनी थी। तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द रामे है, अर्थात कर्मवाच्य का कर्ता कौन हो जाएगा? रामे ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर तेरह, मलिनमपि हिमांशो लक्ष्म लक्ष्मीं तनोति इत्यत्र छंदः वर्तते। यहाँ पर कौन सा छंद होगा? मलिनम अपि हिमांशोः लक्ष्म लक्ष्मीं तनोति, यहाँ कौन सा छंद होगा यह पूछा गया है। अब देखिए, छंद गणना करने के लिए हमें पूरे अक्षर गिनने हैं। पूरे अक्षर जितने होंगे उसके आधार पर हम डिसीजन लेंगे। तो देखिए, मलिनमपि हिमांशो लक्ष्म लक्ष्मीं तनोति, तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह। पूरे अक्षर यहाँ पर मुझे ही दिखाई दे रहे हैं पंद्रह। किसी भी छंद में किसी एक चरण में यदि कुल अक्षर पंद्रह हैं तो छंद का नाम हो जाएगा आपका मालिनी छंद। तो पंद्रह अक्षरों पे कौन सा छंद आएगा? मालिनी। और मालिनी छंद का लक्षण है न न म य य युतेयम मालिनी भोगी लोके है। तो पहला गण आपका नगण है और नगण की मात्राएं तो न गण अर्थात सारी की सारी लघु होती हैं। तो यहाँ देखते हैं कि क्या पहले गण में सारी मात्राएं लघु हैं। तो देखिए म ली न, म लघु है, ली की मात्रा छोटी है अर्थात ये भी लघु है, न अर्थात अ अर्थात ये भी लघु है। तो दोनों दृष्टियों से हमने चेक कर लिया है कि पंद्रह वर्ण भी हैं और पहला गण नगण है जो कि तीनों लघु है। दोनों चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल प्रामाणिक दिखाई दे रही हैं। अतः क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह, ऋषि ही आश्रमे यज्ञम यजति। ऋषि ही आश्रमे यज्ञम यजति, ऋषि आश्रम में यज्ञ को करते हैं या यज्ञ की पूजा करते हैं या यज्ञ को संपन्न करते हैं। देखिए काफ़ी स्टूडेंट्स के कमेंट आते हैं कि मैम वाच्य परिवर्तन में के क्वेश्चन कभी-कभी गलत हो जाते हैं। तो मैं हर वीडियो में बता चुकी हूँ, इस बार भी बता रही हूँ कि कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य करते समय केवल तीन ही चीज़ें परिवर्तित होंगी, कर्ता, कर्म और क्रिया। इसके अलावा कुछ भी आ गया उसको आप एज it is लिख दीजिएगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं करना है। तो देखिए कोई सेंटेंस दिया जाए तो उसमें कर्ता कौन है, कर्म कौन है, क्रिया कौन है, उसको छांटें आप सबसे पहले। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह में सबसे पहले लिखा है ऋषि। ऋषि आपका कौन हो जाएगा? कर्ता। तो कर्ता में तृतीया विभक्ति लगानी है, कर्ता की तृतीया विभक्ति लगकर बनेगा ऋषिणा।
कर्म देखना है हमें। ऋषि यज्ञ को, यज्ञ को, यहाँ पर यज्ञ कौन है? कर्म है। यज्ञ में द्वितीया विभक्ति है, मुझे यज्ञ की प्रथमा विभक्ति करनी है। ये बन गया आपका यज्ञ। अब देखिए यजति आपकी कौन है? धातु है। यजति कौन है यहाँ पर? धातु है। जैसे पठती वैसे यजति। तो यजति जो धातु है उसमें मूल शब्द दे रखा है यज, और यज को संप्रसारण होकर य के स्थान पर ई आ जाएगा, तो आपकी धातु बन जाएगी इज्यते। यजति की धातु क्या बन जाएगी? आत्मनेपद इज्यते। तो ऋषिणा यज्ञः इज्यते। कर्ता कर्म क्रिया मैंने परिवर्तित कर दिया है, और इसके अलावा आश्रमे बच गया। आश्रमे अर्थात आश्रम में अधिकरण, अधिकरण को मुझे परिवर्तित नहीं करना है। संप्रदान, करण, अपादान, अधिकरण, संबंध कुछ भी आ गया मुझे उसको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। हमें केवल कर्ता कर्म और क्रिया ही परिवर्तित करने हैं। तो ऋषि का बन जाएगा ऋषिणा, ऋषिणा। फिर आश्रम का आपका आश्रम ही रहेगा, और आपका यज्ञम का बन जाएगा यज्ञ, और आपका यजति का बन जाएगा इज्जते। इस आधार पर क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है इस डाउटफुल सीरीज का क्वेश्चन नंबर पंद्रह। अधोलिखितेषु कालवाचक अव्ययम नास्ति। निम्नांकित में से कालवाचक अव्यय कौन सा नहीं है? देखिए सबसे पहले लिखा है श्वः, श्वः अर्थात आने वाला कल, तो ये कालवाचक है। सेकंड नंबर पर लिखा है यह, यह अर्थात बीता हुआ कल, यह भी कालवाचक अव्यय है। तीसरा ऑप्शन है चीरम, चीरम अर्थात लंबे समय तक, तो लंबे समय तक, समय अर्थात यह भी काल की बात है। पूरा, पूरा अर्थात पहले का समय, पूर्व का समय, तो यह भी कालवाचक अव्यय है। अद्य, अद्य यानी आज, यह भी कालवाचक अव्यय है। किंतु सहसा, सहसा का तात्पर्य है अचानक, तो यह कालवाचक अव्यय नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही उत्तर हो गया ऑप्शन र। तो देखिए डाउटफुल टेस्ट सीरीज में बहुत ही अजीब से प्रश्न थे इस बार। मैं चाह रही हूँ कि जो उनतीस वाला हमारा प्रॉमिस है उसको भी हम तीस में कन्वर्ट कर दें कि हर एक छात्र को कम से कम तीस नंबर तो मिलना ही चाहिए। तो इसी उद्देश्य के लिए मैं क्वेश्चन का थोड़ा सा नेचर बदल कर लाई थी इस बार। तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने पढ़ लिया है। यदि आपने इसको नहीं पढ़ा होता तो आप बिल्कुल भी अचानक से नहीं कर पाते, किंतु आपने पढ़ा है तो आपको एग्जामिनेशन हॉल में याद आएगा। तो जितनी भी चीज़ें आपके पास आज नहीं थी उन नई चीज़ों को आप एक पेपर पे लिख दें और कम से कम एक से दो बार पढ़ कर जाएं। नेचुरली एग्जाम में आप इस पेपर को बहुत अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार।